हमारे साथ मौजूद हैं कौशाम्बी से BJP सांसद Vinod Sonkar. विनोद जी, प्रयागराज कांड में जिस तरह से इनकाउंटर हो रहा है, तमाम जो BJP के वरिष्ठ नेता उन्होंने साफ तौर पे कहा कि बड़ी कार्रवाई होगी, पाताल तक खोजकर अपराधियों पर कार्रवाई की जाएगी।
निश्चित रूप से जो कार्रवाई हुई है वो बहुत ही बढ़िया कार्रवाई है और आगे और भी कार्रवाई होनी चाहिए। और निश्चित रूप से योगी जी के नेतृत्व में जिस प्रकार UTTAR PRADESH अपराध मुक्त का अभियान चल रहा है, कोई बचने वाला नहीं है।
लेकिन जिस तरह से इनकाउंटर के बाद तमाम BJP प्रवक्ता ये कहते सुने जा रहे हैं कि मिट्टी में मिला दिया जाएगा, फिर से वो मुख्यमंत्री का जो बयान दोहरा रहे हैं।
तो क्या करना चाहिए? जो लोग घर में घुस के इस तरह का निर्मम हत्या कर रहे हैं, शहर में दहशत फैलाने का काम कर रहे हैं, तो क्या सरकार उनको सख्ती से नहीं निपटना चाहिए? निश्चित रूप से ऐसे लोगों को मिट्टी में मिलाने का काम योगी जी करेंगे और करना भी चाहिए।
चुनाव के पहले विपक्षियों में एक तरह से गहमा-गहमी है, जो एजेंसीज है उनके खिलाफ सरकार उपयोग नहीं कर रही है, इसका क्या कहना है? और तमाम जो राजनेता हैं प्रधानमंत्री को पत्र लिखा है।
देखिए, टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग हैं, ये वही लोग हैं जब अपने समय में देश में जिस प्रकार का भ्रष्टाचार किए थे, ये देश नहीं पूरी दुनिया जानती है इसको।
एक अंतिम सवाल, राहुल गांधी का बयान सरकार के खिलाफ है, विदेश में जिस तरह से उनके बयान आ रहे हैं, ऑक्सफोर्ड से, लंदन से जिस तरह के बयान आ रहे हैं, उसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, घर का छोटा सा छोटा बच्चा इस बात को जानता है कि घर की बात घर में कही जाती है, लेकिन राहुल गांधी जिस तरह विदेश में घूम घूम के इस देश के 135 करोड़ भारतीयों को बदनाम करने का काम कर रहे हैं, शायद इसीलिए इनका नाम पप्पू पड़ा है।
आपसे बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन रोहित के साथ पुष्कल, भारत समाचार, दिल्ली।